नमस्कार, अ, मैं Dr. Harsh Vardhan Puri, मैं एक सीनियर कंसल्टेंट चेस्ट सर्जन हूँ और अ, एक लंग ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ Medanta The Medicity गुरुग्राम में। सो, सवाल है कि organ donation को महादान क्यों कहा जाता है? तो आप इसको समझने की कोशिश करिए कि organ donation होता किसके लिए है। ये उन पेशेंट्स के लिए हम करवाते हैं या अंगदान का बोल रहे हैं जो पेशेंट एंड स्टेज डिजीज़ पे पहुंच गए। एंड स्टेज डिजीज़ क्या होती है? वो ऐसी डिजीज़ जिसमें अगर हम organ transplantation ना करें या प्रत्यारोपण ना करें तो वो पेशेंट जो है अगले एक या डेढ़ साल के अंदर हंड्रेड परसेंट है कि उनको उनका मृत्यु हो जाएगा। तो ये वैसे पेशेंट्स होते हैं। अब इनके पास कोई भी ऐसी दवाई नहीं बची होती जो इनको दी जाए जिससे वो इनका जो अंग है वो बेहतर हो सके, जस्ट इनको मेंटेन किया जा सकता है दवाइयों के ऊपर। सो, ऐसे डोनर्स जब रेसिपिएंट्स को किसी से donation मिलती है, जैसे ब्रेन डेड डोनर से मिलती है या फिर कुछ लाइव डोनर भी ये donation दे सकते हैं। ये सारा जो प्रोसेस होता है organ donation एक्ट के अंडर होता है। जैसे मैंने पहले भी समझाया था, लाइव डोनर होते हैं और ब्रेन डेड डोनर होते हैं जो ये organ donation करते हैं। जब ये जैसा सपोज करिए एक ब्रेन डेड डोनर है कहीं पे, उसकी फैमिली कंसेंट करती है organ donation के लिए, तो कई अंग हम उनके यूज कर सकते हैं इन ऐसे पेशेंट्स के लिए जो अब जिनके लिए होप खत्म हो चुकी है, जो शायद अगले एक साल में मर चुके होंगे अगर ये प्रोसेस नहीं होती। तो आप समझिए ये एक पूरे जीवन दान की तरह ही है। तो जीवन दान कौन देता है? जीवन दान तो सिर्फ प्रभु या भगवान ही दे पाते हैं। तो एक जब इंसान भगवान की कैटेगरी में आ जाता है और ऐसा दान करता है जिससे किसी और को जीवन मिले, तो इसीलिए organ donation को महादान कहा जाता है। हमारी माइथोलॉजी में भी देखा गया है, कई माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं, जैसे ददाची ऋषि हैं जिन्होंने इंद्र को अपने पिंजर का दान किया था लोगों से, दुश्मनों से लड़ने के लिए, या फिर हमारे organ transplantation का भी जिक्र मिलता है, जो लॉर्ड गणेश हैं उनका जो सर था उस पर एक, एक हाथी का सर लगाया गया था। तो ये अर्ली अर्लीस्ट पॉसिबल जो डॉक्यूमेंटेड वो हैं कि organ transplantation हमारी माइथोलॉजी में भी उसको प्रमोट करती है, इसीलिए organ donation या अंगदान को महादान का श्रेणी दी गई है। धन्यवाद।